नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि कौशल और आप देख रहे हैं NewsClick. अकादमिक सर्कल सर्कल्स में नई शिक्षा नीति को लेकर लगातार बहस जारी है और इसी बहस को हम आगे बढ़ाते हुए आज पहुंचे हैं डॉक्टर satish deshpande के पास। Doctor Deshpande Delhi school of economics में प्रोफेसर हैं सोशियोलॉजी के, साथ ही साथ वो education के तमाम मामलों पर भी नज़र रखते हैं। आज हम उनसे नई शिक्षा नीति में जो किस तरीके के बदलाव आएंगे उस उनको लेकर हम आज चर्चा करेंगे। डॉक्टर साहब, शुक्रिया NewsClick से बात करने के लिए।
जी,
आ, अगर मैं आपसे बातचीत की शुरुआत करूं, नई शिक्षा नीति को लेकर ना अलग तरीके की बहस जो है अखबारों के माध्यम से, आर्टिकल्स के माध्यम से, इन तमाम जो हम कहें माध्यमों से चल रही है। और इस शिक्षा नीति में पहला बदलाव जो है हम आपके ही यूनिवर्सिटी से देख रहे हैं कि यहाँ पे delhi university में अब कहा गया कि चार साल का education अंडर ग्रेजुएशन का प्रोग्राम लाइए, फिर साथ में कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट की भी बात हुई है, सारी चीज़ों की बात हुई है और लोगों के बीच में ये गहमा गहमी भी है, ये विषय भी है कि अब आगे क्या होगा। इन सवालों पर हम थोड़ा बाद में आएंगे, लेकिन मैं अगर आपसे पहला सवाल जानना चाहूँ, जब हम ये इस पॉलिसी डॉक्यूमेंट को देखते हैं तो पॉलिसी डॉक्यूमेंट जो है बार बार ये कह रहा है कि हमें जो है आईवी लीग यूनिवर्सिटी जैसी कोई चीज़ बनानी है। अब आईवी लीग यूनिवर्सिटीज़ का जो अमेरिका में जो हम कहें कि इतिहास रहा है, वो बड़ा इस तरीके का इतिहास रहा है कि वो प्राइवेट है, वो इलीट है और वो महंगी है और वो अमेरिका के बहुत छोटे से सेक्शन को सर्व करती हैं। जब कोई नेशनल पॉलिसी डॉक्यूमेंट ये कहता है कि हमें कोई आईवी लीग जैसी चीज़ बनानी है, क्या आपको लगता है कि ये बात सही है, ये बात जायज़ बात है?
अगर केवल मामला आईवी लीग जैसे संस्थानों को बनाने का है तो इसमें कोई बेजा बात नहीं है।
हम्म
सवाल यह है कि ये आप किस स्तर पर करना चाह रहे हैं और इसके अलावा आप क्या करना चाह रहे हैं, क्योंकि हमारे हमारा देश इतना बड़ा है और यहाँ के इतनी सारी विषमताएं हैं अलग अलग तरह की, एक ही तरह का संस्थान सभी के लिए वो ठीक नहीं रहेगा, ये तो सभी को पता है। तो आईवी लीग जैसे इंस्टीट्यूशंस बनाना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन ये इनका विस्तार कितना होगा, इससे आप अपेक्षा क्या कर रहे हैं, और जैसा कि मैंने कह रहा हूं कि इसके अलावा आप क्या कर रहे हैं, ये सारे सवाल बहुत महत्वपूर्ण हैं।
हम्म हम्म
तो मेरा मानना ये है कि एक तो इस तरह के संस्थानों को किस तरह से बनाया जा सकता है और उसके लिए कितनी मेहनत की ज़रूरत है, किस कितनी लंबे समय तक उसके लिए योजना योजनाबद्ध तरीके से काम करना पड़ता है, और केवल ऊपर से इशारा कर देने से, ऊपर से हुक्म कर देने से ऐसी चीज़ें होती नहीं है, नीचे से भी इसके लिए बहुत काम करना पड़ता है।
हम्म
तो मुझे उस तरह की तैयारी, उस तरह की प्रतिबद्धता और उस तरह से जो बारीकियों में जाने की जो ज़रूरत है, आ, उसके निशान मुझे नजर नहीं आते। तो मंशा तो अपने आप में ठीक है, लेकिन उस पर अमल किस तरह किया जाएगा इसको लेकर के हमेशा हमारी शिकायत यही रहती है कि अमल किस प्रकार किया जाता है उसी पर सब कुछ निर्भर होता है। और कुल मिला के हमारे साथ यही होता है कि ज़्यादातर हम नाम तक टिके रहते हैं, किसी संस्थान या किसी प्रक्रिया या किसी डिग्री का जो ग्लोबल नाम है वो नाम तो हो जाता है, लेकिन जो ठोस चीज उसके साथ होनी चाहिए वो हम ला नहीं पाते। तो ऐसा ही मेरा भय यही है, मेरा डर यही है कि इस नीति के साथ भी ऐसा ही होने वाला है कि केवल हमारे पास जो अभी प्रचलित नाम है या लेबल है उस तरह के उस तरह की चीजें होंगी, उसके उसके नीचे, उस लेबल के नीचे जो होना चाहिए, जो ठोस चीज होनी चाहिए, वो हमें शायद हासिल नहीं हो पाएगी। मेरा डर यही है।
नहीं, हम यहाँ पे इसलिए आप आपसे जानना चाह रहे हैं, जब आप प्रतिबद्धताओं की बात करते हैं तो वो दोनों तरीके की प्रतिबद्धता है, है ना। एक प्रति प्रतिबद्धता तो ये है, और जो बड़ी प्रतिबद्धता है कि आप किसी भी अकादमिक कार्यक्रम के लिए या फिर किसी भी चीज़ के लिए पैसा कितना देंगे, और दूसरी बड़ी बात है कि आप रिसोर्सेज कौन कौन से लगाएंगे, कि कोर्सेज किस तरीके से डिजाइन होने हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर किस तरीके से खड़ा किया जाना है, क्योंकि उसमें भी अलग तरीके की तैयारी होती है।
जी।
तो जब आप प्रतिबद्धताओं की बात करते हैं और आप अनुभव की बात करते हैं तो आपको क्या समझ में आता है कि कहाँ गड़बड़ हो रही है, क्या हो रहा है?
यही हमारी नीतियों के साथ यही रोना है कि कई बार इरादे नेक होते हैं और आदर्श ऊंचे होते हैं, लेकिन अमल का की जब बारी आती है, उनके क्रियान्वयन की जब बारी आती है, तो कई कन्या काटी जाती हैं, कई तरह के शॉर्टकट लिए जाते हैं और इस पर जितना ध्यान दिया जाना चाहिए वो नहीं दिया जा नहीं दिया जाता है।
हम्म हम्म
तो अगर उदाहरण के तौर पे आप ये four year under graduate programme को लीजिए, फोर ईयर से अपने आप में कोई खास दिक्कत नहीं है। दुनिया के में बहुत जगह फोर ईयर चलता है, दुनिया में बहुत जगह थ्री ईयर भी चलता है, तो थ्री ईयर फोर ईयर दोनों चल रहे हैं। सवाल हमारे सामने ये है कि थ्री ईयर को हटा करके फोर ईयर लाने का कारण क्या है हमारे सामने? कारण हो सकते हैं, वो क्या कारण है? और इस जो हम क्या कह रहे हैं लोगों से, जब हम फोर ईयर को एक तरह से फ्लैगशिप प्रोग्राम मान रहे हैं, उस हम कह रहे हैं कि यही मानक होगा और देर सवेर सभी सभी के यही लागू होगा।
सभी जगहों पे यही लागू हो। हम्म
अगर हम ऐसा कह रहे हैं तो हम क्या कह रहे हैं? हम अभिभावकों से हम कह रहे हैं, छात्रों से हम कह रहे हैं कि आपकी जिंदगी का एक और साल हमें चाहिए, और अभिभावकों से हम कह रहे हैं कि कम से कम एक तिहाई और खर्चा, जितना भी आप खर्चा कर रहे हैं उसका एक तिहाई और आप लगाइए।
ठीक है, आप ये कह रहे हैं, इसके बदले में आप क्या देंगे छात्र को? सवाल यहीं आके अटकता है। तो यहां हमें जिद नहीं करनी है कि हमें थ्री ईयर ही चाहिए या चार फोर ईयर ही चाहिए। दोनों प्रथाएं चल रही हैं और बड़े मजे से चल रही हैं और इनकी खूबियां अपनी अपनी खूबियां खामियां हैं। सवाल यह है कि अगर आप बदलना चाह रहे हैं किसी चीज को, तो मौजूदा चीज में कमी क्या है जिसकी वजह से आप इसे बदलना चाह रहे हैं, और जो नई स्कीम आप दे रहे हैं उसके फायदे क्या हैं। यही और यही मेरे ख्याल से मामला अटक जाता है।
क्योंकि चैनलों पर जब आ, सरकार के जो प्रवक्ता आते हैं वो ये कहते हैं कि जो अभी जो मौजूदा व्यवस्था है इसमें मान लीजिए कोई बच्चा गरीब घर से आ रहा है, गरीब परिवारों से आ रहा है, वो एक साल उसने पढ़ाई की या डेढ़ साल या दो साल उसने पढ़ाई की, उसके बाद वो आगे पढ़ाई नहीं कर पाया, तो वो जो है अपना डिग्री प्रोग्राम पूरा नहीं कर पाता है। तो अब हम उन, उन्हें ये करेंगे कि एक साल पे आप सर्टिफिकेट ले लीजिए, दो साल पे आप एडवांस डिप्लोमा ले लीजिए, तीन साल पे आप डिग्री ले लीजिए और चार साल पे आप डिग्री ऑफ विद ऑनर्स ले लीजिए। आप इस आर्ग्यूमेंट को कैसे किस तरीके से देख रहे हैं, क्या ये जस्टिफाइबल है?
हाँ, मेरे ख्याल से ये जो multiple entry exit system मीज ये जो कहलाता है, यही इस योजना की सबसे बड़ी खामी है और मेरी सबसे बड़ी शिकायत इसी से है। शुरू से हम इसकी शिकायत करते आ रहे हैं। इसके कई सारे आयाम हैं। एक आयाम तो ये है कि इसके पीछे जिस तरह का विमर्श है, जिस तरह की इसका सोच है, ये विभाजित है, डाइकोटमस है। एक तरफ तो इसमें एक ऐसा ऐसी विश्वदृष्टि है, एक शिक्षा के प्रति एक ऐसा रवैया है जो परंपरागत है और जो अनुशासन केंद्रित है, यानी डिसिप्लिन सेंट्रिक है। बीसवीं शताब्दी तक उच्च शिक्षा में जितने भी जितना भी विकास किया, जितने भी उसकी उपलब्धियां हैं, वो इसी डिसिप्लिन सेंट्रिक यानी अनुशासन केंद्रित प्रणाली की देन है। अब कहा जा रहा है कि इक्कीसवीं शताब्दी में बहुत कुछ दुनिया बदल गई है और इसीलिए हमें यहाँ इससे हट करके, इस प्रणाली से हट करके एक नई प्रणाली में आना है जो अनुशासन केंद्रित नहीं, छात्र केंद्रित है। और जिस प्रकार बाजार में उपभोक्ता राजा होता है, उसी तरह शिक्षा के बाजार में भी छात्र को उपभोक्ता मानकर उसे राजा बनाना है और उसके चयन के मुताबिक, उसकी पसंद के मुताबिक उच्च शिक्षा के बाजार को चलाना है। तो आप जिस तरह कोई भी सामान बाजार में जाके अपनी मर्जी से खरीद सकते हैं, और बाजार का काम है बहुत सारे इस तरह के सामान आपके सामने पेश करना, चॉइस पेश करना, तो उसी तरह से शिक्षा का भी एक बाजार लगेगा, उसमें छात्र उपभोक्ता सम्राट होगा और वो अपनी पसंद से चुनेगा।
पेश कर दे।
तो ये दुनिया या इस तरह का जो कि दुनिया कहाँ सफल हुई है, बताया जाता है कि अमीर देशों में ये चल रहा है, लेकिन अनुभव ये दिखाता है कि वहाँ भी ये पूरी तरह से सफल नहीं हो पाई है, बहुत आंशिक रूप से सफल रही है। एक बात और भी है कि एक अजीब तरह की गलतफहमी से कहिए या खुशफहमी कहिए, हमारा साथ छोड़ नहीं रही, हम इस इससे पार नहीं पा रहे। वो गलतफहमी ये है कि आज की दुनिया में, ये नव उदारवाद के आने के बाद से जिस तरह की दुनिया बसी है पिछले तीन दशकों में, उसमें यह मानना, ये परंपरागत सोच के मुताबिक यह मानना कि उच्च शिक्षा आपको इस तरह की योग्यताएं प्रदान करेगी जिसके बल पर आप खुद ब खुद अपने को अपना रोजगार पा सकेंगे, यानी कि उच्च शिक्षा रोजगार का कारक है, उसे पैदा करती है।
हम्म
आज की दुनिया में यह सरासर झूठ है,
शायद इसीलिए जो छियासी की जो पॉलिसी डॉक्यूमेंट थे उसने ये कहा था कि dealing job with the education, तो वो जो डिग्री के साथ।
क्योंकि हाँ हाँ सवाल यहां अपेक्षाओं का है कि ये जो एम्प्लॉयबिलिटी एक शब्द है जिसका बड़ा इस्तेमाल किया जाता है, ये मेरे ख्याल से एक खोखला शब्द है, क्योंकि आज बाजार जो मांग रहा है, उद्योग जो मांग रहे हैं, वो ये मांग रहे हैं कि आप आप में सीखने की प्रवृत्ति चाहिए हमें। हमें इस बात से कोई परवाह नहीं है कि आपने क्या सीखा है, किसी नई चीज जो आपने जो कुछ भी सीखा हो, क्या आप में कोई नई चीज को जल्दी से सीखने की क्षमता है, ये चाहती है आज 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 का उद्योग। तो एम्प्लॉयबिलिटी का मतलब ये नहीं कि आप अमुक चीज को आप रट लो या अमुक चीज को आप अमुक हुनर आप हासिल कर लो तो आपको नौकरी मिल जाएगी, क्योंकि जिस तरह के हुनरों की जरूरत है वो हर दिन बदल रहे हैं। तो इसलिए इस बदलते हुई दुनिया में आपको जल्दी से नई चीजें सीखने का की कला, ये आपको सीखना है। तो इसलिए एम्प्लॉयबिलिटी को लेकर के जिस तरह की बातें होती हैं वो मेरे ख्याल से उनके उनको लेकर के बहुत सारे मिथक हैं और बहुत सारी बातें ये गुमराह करती हैं हमें। तो सबसे पहले हमें ये मान के चलना है कि हम उच्च शिक्षा पे ये भार आज नहीं डाल सकते कि आप खुद आपकी जिस तरह के हुनर या जिस तरह के की विद्या आप प्रदान करते हो उसके बल पे लोगों का रोजगार बने, क्योंकि जिस तरह का उद्योग आज है उसको श्रमिकों की परवाह नहीं है, उसे इंसानों की जरूरत नहीं है।
ए आई पे काम हो
ये ये फाइनेंशियल फाइनेंशियलाइजेशन जिसे कहते हैं ना, कि ये वित्तीय उत्पाद हैं, यानी फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स हैं, जो जैसे ये एक कलम है, ये आप इसको छू सकते हैं, इसके इसका क्या काम है सब जानते हैं, ये बाजार में मिलती है, इसका कोई दाम है, ये पसंद नहीं तो दूसरे मिल जाते हैं। ये जो वित्तीय उत्पाद होते हैं ये दिखते नहीं है हमको, और इसका काम क्या है, ये क्या किस काम आते हैं, ये बहुत कम लोग समझ पाते हैं। और इसी के बाजार से ये सारा जो जी डी पी ग्रोथ rate ये सब जो चल रहा है ये इसी से हो रहा है। तो इसीलिए श्रमिकों में कोई रुचि नहीं है आज के उद्योग में। कि एप्पल आप देखिए, बहुत सारे आंकड़े ऐसे हैं जो बताते हैं कि उसका जो नेटवर्थ है वो पुराने, जैसे अमेरिकी ही की ही कंपनी को लीजिए, जनरल मोटर्स जो कार बनाती थी, तो उसके नेटवर्थ से कई गुना ज्यादा है, लेकिन उसके जो एम्प्लॉइज हैं वो उसके एक एक चौथाई, एक आठवां भाग भी नहीं है।
वो बहुत कम है।
तो इसीलिए जिस तरह का उद्योग पनपाया गया है आजकल, वो नौकरियां नहीं पैदा कर रहा। इस बात को हमें आगे रख के चलना है। और उच्च शिक्षा से अपेक्षा करना कि किसी जादुई ढंग से वो रोजगार पैदा करना शुरू करे, ये मूर्खता होगी। आ, ये भी कहा जा रहा है और बड़े जोर शोर के साथ कहा जा रहा है कि आज के युवा नौकरी की तलाश न करें, वो खुद दूसरों को नौकरी देने की हैसियत अपनी बनाएं, Self employment.
सेल्फ एम्प्लॉयमेंट।
इसके लिए लागत चाहिए, इसके लिए बहुत सारा आपके बहुत सारे ऐसे संसाधन चाहिए जो मटेरियल नहीं है, यानी कि आपको कॉन्टैक्ट्स चाहिए, आपको कई तरह की जानकारियां चाहिए, और इन सब पे इन सब पे लगाम रखी जाती है। ये बांटने वाली चीज नहीं होती। और इसे जैसे अंग्रेजी में कहते हैं अपॉर्चुनिटी होर्डिंग, कि जिस तरह अवसरों का एक तरह से उन्हें जमावड़ा और उसे बचा के रखना, किसी दूसरे के हाथ नहीं आ जाए, अपने ही लोगों के हाथ में रहे, इस तरह का की जो प्रवृत्ति है जो चली आ रही है, ये आज भी बहुत शक्तिशाली है।
जमावड़ा।
तो उच्च शिक्षा में एक तरफ तो इस नीति से बड़े बड़े अरमान खड़े किए जा रहे हैं, बड़े बड़े सपने खड़े किए जा रहे हैं, और उनको सच करने के जो कि, के लिए जो संसाधन चाहिए, जिस तरह के हालात चाहिए, उनका कहीं नामो निशान नहीं है। तो मेरे ख्याल से जब ये अरमान टूटेंगे, जब ये सपने टूटेंगे, तो आक्रोश का एक सैलाब आएगा हमारे देश में, और उससे सभी सभी को क्षति होगी, किसी का फायदा नहीं होगा।
तो ये जो ये जो जिस आक्रोश की बात कर रहे हैं आप, हम मतलब अभी जो देख रहे हैं ना आमतौर पे कि कम्युनल फ्रेंजी तरीके का है कि भैया <clears throat> लोग जो है कहीं पे भी प्रतीकों को लेके, पहचानों को लेके लड़ जा रहे हैं।
जी
जान माल का नुकसान तो खैर अलग है सो है ही, लेकिन सांप्रदायिक सद्भाव पूरा आ, हवा में हो गया है। तो जब हम इसको शिक्षा नीति से जोड़ते हैं और या राष्ट्रीय शिक्षा नीति से जोड़ते हैं, तो हम उच्च शिक्षा से क्या एक्सपेक्ट करें अगर आपके शब्दों में हम कहें?
हाँ, ये जो जिस दौर से हम गुजर रहे हैं, केवल हमारा देश ही नहीं, बाकी देशों में भी ऐसा हो रहा है कि जिसे अंग्रेजी में ये जो पूर्व राष्ट्रपति थे अमेरिका के डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने इसे बहुत यानी एक तरह से प्रसिद्ध किया है, ऑल्टरनेटिव फैक्ट्स, कि जिस तरह आप बाजार में जाके अपने पसंद की चीज़ खरीद सकते हैं, तो आजकल ये मानसिकता बन रही है कि उसी तरह क्यों नहीं मैं अपनी पसंद के तथ्य खरीद सकूं।
हम्म
मुझे ये तथ्य पसंद नहीं है, मैं मानता हूं कि दुनिया सपाट है, गोल नहीं है, तो मैं अगर इसके लिए पैसे देने को तैयार हूं तो मुझे ऐसे तथ्य क्यों नहीं मिल सकते?
हम्म हम्म
मेरे अनुकूल कोई पाठ्यपुस्तक क्यों नहीं बन सकती? मेरे अनुकूल कोई कोर्स क्यों नहीं बन सकता? अगर मैं ये मानता हूं फलाना फलाना चीज दुनिया में सत्य है, तो ऐसा टीवी चैनल मुझे क्यों नहीं मिल सकता जो मेरे ही सत्य को मुझे बताए कि हाँ, आप जो कह सोचते हैं वही ठीक है, आप आपकी जो भी पूर्वाग्रह हैं वही सत्य है। तो इस तरह की आज प्रवृत्ति बढ़ रही है कि मुझे मेरे हिसाब से दुनिया जैसी है वैसी ही दुनिया मुझे दिखाइए।
हम्म
तो इससे बड़ा नुकसान उच्च शिक्षा के जगत को और इससे बड़ा इसका मैं अनुमान नहीं लगा सक, लगा सकता। तो ये जो प्रवृत्ति है, ये शोध और रिसर्च, उच्च शिक्षा, इस सब के खिलाफ है, क्योंकि हमारी जो मूल बात, मूल धारणा ये है कि दुनिया अपने आप में आपसे बाहर है, वो आपसे अलग है और वही मानक है आपके लिए।
हम्म आप खोजेंगे।
आप उस हाँ आप उसको अपने अनुकूल नहीं ढाल सकते।
हम्म
वो जो बताएगी वो आपकी परीक्षा लेगी और आपके जो भी तर्क हैं, जो कुछ भी हैं, उन्हें आपको आजमाना होगा इस दुनिया में।
हम्म
इस तरह से हम मानते हैं कि दुनिया हमसे बाहर है, वो हमारे काबू की चीज नहीं है और वही हमें वही एक, एक तरह से हमारी कर्मभूमि है, जहां हमने जो कुछ भी सिद्धांत बनाए हैं, जो कुछ भी थ्योरी व्योरी बनाई है, उसका परीक्षण उसी मैदान में होना है। अगर हम उस मैदान को अपना एक तरह से निजी मकान बना लें या अपना निजी क्षेत्र बना लें कि हम हम जो चाहेंगे वही होगा वहां, तो सारा खेल ही बदल गया ना। तो फिर रिसर्च की जरूरत क्या है?
हम्म राइट। डॉक्टर साहब, जब हम ये NEP का पूरा डॉक्यूमेंट हम देखें है ना, तो एक जो चीज़ जो है जो गाहे बगाहे हमें मिल जाती है वो कोलैबोरेशंस की बा, बात मिल जाती है, या फिर फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ के अलग जगहों पे कैंपसेस सेटअप करने की बात मिल जाती है। जब मैं इस पर रिसर्च कर रहा था तो मुझे सिर्फ एक यूनिवर्सिटी मिली ऐसी जिसने अपने कैंपस जो है जहाँ पे वो प्रतिष्ठित है उसके बाहर भी हो। जो प्रतिष्ठित यूनिवर्सिटी है उसमें न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी है, जिन्होंने अबू धाबी में अपना कैंपस खोला। वो भी इसलिए खोला क्योंकि शेखों ने काफ़ी ज़्यादा पैसा दिया कि आप जो है हमारे बच्चों के लिए यहाँ पे कुछ पढ़ाने के बना दें। अब भारत के पास तो इतना पैसा तो है नहीं, लेकिन ऐसे में क्या उम्मीद करना कि प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय यहाँ पे आएंगे और कैंपस खोलेंगे, ये बात आपको सही लग रही है?
नहीं, मुझे सही नहीं लग रही। और इसे आजमा के देखा गया है, पहले भी देखा गया है और इसके इसके लिए बहुत सारे पहले से ही तर्क मौजूद हैं कि ऐसा क्यों नहीं होने वाला।
ये ज़रूर होगा और ये अब पहले से ही हो रहा है, हमारे यहाँ भी हो रहा है। बड़े बड़े विश्वविद्यालय अपने यहाँ फील्ड सेंटर्स स्थापित कर रहे हैं, यानी कि उनके रिसर्चर्स के आने जाने के लिए और जो लोकल उनको जो सुविधाएं चाहिए उनको एक तरह से स्थायी रूप से मुहैया कराने के लिए एक छोटा उनका फील्ड सेंटर बनेगा यहाँ उनकी सुविधा के लिए।
हम्म
तो ऐसा तो बनाया है, जैसे यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो ने बनाया है, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने बनाया है, बड़े बड़े यूनिवर्सिटियों ने, प्रिंसटन ने बनाया है। तो ये तो बन रहे हैं, लेकिन सवाल ये है कि यहाँ भारत का कितना फायदा होगा और हमारे छात्रों का कितना फायदा होगा। और ये सवाल हमेशा रहे हैं। उच्च शिक्षा का जगत भी विषमताओं से लबालब भरा है, जैसे बाकी दुनिया है वैसे ही ये भी है। और ऐसा नहीं है कि ये विषमता का सवाल अमीर देशों को नहीं सताता। अमेरिका की जो शिक्षा व्यवस्था है, उच्च शिक्षा व्यवस्था, उसमें भी बहुत भयंकर विषमताएं हैं और इन विषमताओं को दूर करना आसान नहीं है। तो ये मेरे ख्याल से ये ख्याली पुलाव हैं सारे कि बड़े इंस्टीट्यूशन आ जाएंगे। ज़्यादातर होगा बाजार का की रीत यही है कि जो इंस्टीट्यूशन आएंगे उनको ऐसे इंस्टीट्यूशन आएंगे जो ना आए तो ही बेहतर है, और ऐसे इंस्टीट्यूशन नहीं आएंगे जिनके आने से हमें फ़ायदा हो सकता है, और उनके वो क्यों नहीं आएंगे ये कारण हमें पहले से मालूम है। तो इसीलिए कोलैबोरेशंस को लेकर के कोई बहुत ज़्यादा यानी आशाएं खड़ी करना मेरे ख्याल से सही नहीं लगता, क्योंकि हर कोई अपना फ़ायदा देखता है। और ऐसा हमारे साथ भी ऐसा ही हुआ है। यहाँ रिसर्च करने दुनिया भर के लोग आते हैं, लेकिन वो अपना काम करने आते हैं। उससे हमारे छात्रों का कितना फ़ायदा होगा, हमारे रिसर्चर्स का, हमारी यूनिवर्सिटीज़ का कितना फ़ायदा होगा, ये तो दूसरी बात है। और कोलैबोरेशंस को लेके हमारे विश्वविद्यालय में भी, मेरे अपने करियर में भी बहुत सारे ऐसे सवाल रहे हैं जिन्हें जिनसे हम जूझते रहे हैं। ये आसान सवाल नहीं है, क्योंकि संसाधन सब एक सौ एक और हैं और उन संसाधनों में आपको उसका कोई उससे कोई फ़ायदा आपको चाहिए तो इसकी कीमत चुकानी पड़ती है।
हम्म
तो ये सारा कुछ देखना पड़ता है। तो मेरे ख्याल से कोलैबोरेशंस में जिसके पास संसाधन है उसी का फ़ायदा होगा, और जिसके पास नहीं है उसको एक तरह से अलग अलग तरह की चाकरी करनी होगी, जैसा कि पहले भी होता आया है।
हम्म। अब <clears throat> doctor साहब आते हैं दूसरे सवाल पे। एक जो सवाल है ना, ये पॉलिसी डॉक्यूमेंट आप जैसे ही खोलेंगे उसमें एक सवाल आता है, वो ये है जो डॉक्यूमेंट कहता है कि डॉक्यूमेंट मांग करता है कि बड़े शिक्षा संस्थान बनाइए, लार्ज इंस्टीट्यूशन बनाइए जिनमें तीन हज़ार या तीन हज़ार से ज़्यादा बच्चे पढ़ेंगे, और ये जो है मल्टी डिसिप्लिनरी होंगे, इनमें तमाम आ, आ, तमाम हम कहें कि विषय है उनकी पढ़ाई होगी, सारी चीज़ें होंगी।
जी
अब बड़े इसका ही एक जो हम रूप देखे हैं वो हमें समझ में आता है कि छोटे इंस्टीट्यूशंस के साथ क्या होने वाला है। मान लीजिए जिनके पास सात सौ बच्चे हैं या जिनके पास हज़ार बच्चे हैं, उनके साथ क्या होने वाला है। क्योंकि मैं आपसे ये सवाल इसलिए भी पूछ रहा हूँ क्योंकि स्कूल्स के संदर्भ में हमने ये देखा कि या तो छोटे स्कूल्स को बंद कर दिया गया या मर्ज कर दिया गया, उसमें जो दूर के इलाकों के बच्चे हैं वो एक्सेस नहीं कर पा रहे थे। जब आप उच्च शिक्षा में इस तरीके की मैं कहूँ कि रिकमेंडेशन को देखते हैं तो आप आपके जहन में क्या आता है कि क्या बात कर रही है?
जी, मोटे तौर पे ये विचार सही है, क्योंकि प्राथमिक शिक्षा या स्कूली शिक्षा और उच्च शिक्षा में फ़र्क है। और आप सही कह रहे हैं बिल्कुल स्कूली शिक्षा के बारे में कि वित्तीय लागत जितनी भी पैसा जितना भी लगे खर्च करना पड़े, ऐसे स्कूल बनने चाहिए जिसमें बच्चे जा सकें, और ज़्यादा दूर होगी स्कूल तो फिर वहाँ बच्चे जा नहीं पाएंगे। ये स्कूली शिक्षा के लिए बिल्कुल सही है। लेकिन जब हम उच्च शिक्षा में आते हैं तो यहाँ लागत कहीं कई गुना बढ़ जाती है, और इसका सुविचारित ढंग से इसका उपयोग करना, इसका पूरा पूरा उपयोग करना ऐसे संसाधनों का, ये ज़रूरी है।
हम्म
तो ये जो दिया गया है ये इसमें कोई दिक्कत मुझे नहीं दिखती, लेकिन फिर वही बात आती है कि अमल कैसे किया जाएगा इस पर, कि जब क्रियान्वयन की बारी आएगी तो क्या किया जाएगा।
हम्म
तो इसके लिए तो बहुत ही ज़रूरी है कि आप ग्राउंड लेवल से, ज़मीनी स्तर से आप सोचें कि कौन कौन से इंस्टीट्यूशंस, कैसे उनको मर्ज किया जा सकता है, कैसे संसाधनों को एक तरह से इकट्ठा करके उन्हें और उनका पूरा फायदा उठाया जा सकता है। जिस तरह की प्लानिंग की ज़रूरत है और जिस तरह के जितने लंबे समय की तैयारी की ज़रूरत है, उसके बिना ही हमारे यहाँ बहुत सारे नए नए कार्यक्रम लागू होते हैं। तो इसकी वजह से मुझे शिकायत है। आज ज़रूर ये है कि आंकड़े हमें बताते हैं कि बहुत सारे संस्थान ऐसे हैं जो टिक नहीं पाएंगे क्योंकि उनमें छात्रों की संख्या बहुत कम है और किन्हीं वजह वजह से वो पैदा हो गए हैं और अपने आप को किसी तरह जिंदा रख रहे हैं। तो कंसोलिडेशन अच्छा इरादा, ये आइडिया अच्छा है, लेकिन इसके पीछे आपको पूरी मेहनत लगानी होगी इसको सही तरीके से अमल करने में। और दिक्कत यहीं आती है कि, और नीतियों को लेके विवाद यहीं आता है कि नेक इरादे व्यक्त करने में कोई पैसा खर्च नहीं होता है ना। आप अच्छे अच्छे विशेषण उसमें डाल दें, ये डाल दें, वो डाल दें, आ, लेकिन असली में क्या होगा, वास्तव में जब इसके क्रिया इसका क्रियान्वयन होगा तो क्या होगा, सवाल यही आता है।
हम्म क्योंकि ये मैं इसलिए भी पूछ रहा हूँ आपसे क्योंकि एक कैटेगराइजेशन हमें जो है समझाया गया कि आपके पास रिसर्च यूनिवर्सिटीज होंगी, आपके पास टीचिंग यूनिवर्सिटीज होंगी, आपके पास एकेडमिक कॉलेजेस होंगे। इस कैटेगराइजेशन से आप सहमत हैं?
मोटे तौर पे मैं सहमत हूं। फिर वही है कि क्रियान्वयन के मामले में अगर वहां हम फिसल गए तो फिर वो अध अध पकी वैसी खिचड़ी बन जाएगी, जो ना इधर के रहेंगे हम ना उधर के रहेंगे, बीच के बीच में लटका दिया जाएगा हमें, जैसा कि अमूमन होता होता आया है। दूसरी बात यह भी है कि वापस जब हम फोर ईयर की बात करते हैं, जो आपने कहा था कि प्रवक्ता ऐसे करते हैं सरकार की तरफ से कि कम से कम डिग्री तो होगी इनके पास, पर सवाल यह है कि डिग्री किस चीज का द्योतक है? कागज का टुकड़ा तो अब केवल उसे आप कागज का टुकड़ा मान लें तो फिर क्या फायदा कि वो किसी चीज का संकेत है ना, किसी की चीज का आपको आश्वासन देता है कि जिसके पास ये कागज का टुकड़ा है उसके पास ये ये हुनर है, उसको इतना कुछ आता है या उसकी काबिलियत इतनी है। तो अगर आप उस काबिलियत के बारे में कुछ नहीं कह रहे और सिर्फ ये कह रहे हैं कि जिसने आपने कहा था कि आपके मुताबिक पाठ्यक्रम इत, इतने साल का है या उसमें इतना मटेरियल है, उसके बिना जो जा रहा है उसको आप अगर सर्टिफाई कर देते हो, उसे आप कोई कागज का टुकड़ा पकड़ा देते हो, तो इससे क्या उसकी काबिलियत बदल जाएगी, है ना? तो मेरे ख्याल से ये एक तरह का खेल खेला जा रहा है। जो एक साल की डिग्री है उससे आपको क्या हासिल होगा? और जिस तरह के ये का जो ये प्रोग्राम बना है मल्टीपल एंट्री एग्जिट, जो चार साल में आपको चार डिग्रियां अलग अलग तरह की मिल सकती हैं, उनका एक एक सुविचारित पाठ्यक्रम में, एक ही पाठ्यक्रम में उन्हें मिला पाना मेरे ख्याल से नामुमकिन है। और इसीलिए अगर ऐसा दावा किया जा रहा है तो ये हो नहीं पाएगा, इस पे अमल हो नहीं पाएगा और ये पाठ्यक्रम अनर्गल हो जाएगा, ये इनकोहेरेंट हो जाएगा और सबका इसमें नुकसान होगा। जो एक साल की डिग्री के लिए जा रहा है उसको भी ढंग की एक साल की डिग्री नहीं मिलेगी, क्योंकि उस उसके समय में से कुछ निकाल के दो साल वाले को कुछ देना है, तीन साल वाले को भी कुछ देना है, चार साल वाले को, तो किसी का पूरा भर यानी पूरा फुल सेटिस्फैक्शन किसी को नहीं मिलेगा। और ऐसा करना मेरे ख्याल से इसकी कोई जरूरत नहीं थी। इसी इन्हीं मकसद से वोकेशनल अगर आप करना चाहते हैं कोर्स, दुनिया भर में वोकेशनल कोर्स होते हैं, उन्हें आप अलग रखें। यहां दावा किया जा रहा है कि सबको एक ही तरह की शिक्षा हम देंगे। वाकई क्या होगा, पहले साल में कौन छोड़ के जाएगा, किस जात का होगा, किस वर्ग का होगा, किस प्रांत का होगा, ये हमें पहले से पता है अभी, है ना। तो अगर हमें पहले से पता है कि ऐसा होने वाला है, तो जैसा कि कुछ समीक्षक कह रहे हैं कि ये वर्ण व्यवस्था को एक पुनः यानी एक स्थापित करेगी, ये मुझे मोटे तौर पे इसकी संभावना मुझे भी लग रही है कि ऐसा ही होगा, तमाम नेक इरादों के बावजूद, क्योंकि आप अमल करने के लिए जिस तरह की के संसाधन की ज़रूरत है, जिस तरह की प्रतिबद्धता प्रतिबद्धता की ज़रूरत है, उसे आप साथ नहीं ला रहे हैं।
दोबारा लाने की कोशिश। शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत हम कहें मज़ेदार बातचीत आपके साथ हुई। तो ये थे डॉक्टर satish deshpande. बाकी खबरों के लिए आप जुड़े रहिए Newsclick के साथ। शुक्रिया।